हेलो स्टेरेंट्स, वेलकूम डू माई नर्चर, मैं हूँ कृष्णा, कैसे आप सब लोग मास बढ़िया तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग सोसल फार्मिसी का चैप्टर नमर वन लेक्टर नमर थार्ड नेशनल हेल्थ पॉलिसी आखिरकार हमारी गवर्मेंट नैशनल लेवल पर है ना राष्टी अस्तर पर कैसी हेल्थ पॉलिसी अपना रही है अपनी जनता को सारी हेल्थ या सौस्त विविदाने के लिए है न तो नैशनल हेल्थ पॉलिसी अलग Google को अलग अलग है तो यहाँ अपर हम लोग अपना तो आप देखते हैं कि national health policy, okay, तो national health policy, तो इसके दिए को सुरुवात कहां से हुई, इसका जो कहते हैं, beach कहां से पढ़ा, तो इसका जो beach पढ़ा है, alma ata इसका मैंने एक और lecture में discuss किया हुआ है, ठीक है, health को लेकर जो एक lecture है हमारे पास, कि alma ata जो की कजाकिस्तान में है, वहाँ पर एक meeting हुई थी, पूरी worldwide meeting हुई थी, कब हुई थी, 1978 में, और वो meeting थी इसलिए, क्योंकि पूरी दुनिया में गरीवी बहुत जादा है, और लोगों का health का इस्तर बहुत नीचे है, तो 1978 में emerged as a major milestone, एक meal का पत्थर की तरह साबित हुआ ये, of the 20th century, है ना, यहाँ पर एक declaration हुआ, एक तरह समझो कि एक संधी हुई, एक form भरा गया और पूरी दुनिया के देशों ने इसको sign किया माना, in the field of public health, क्या था ये, public health को ले करके एक meeting हुई थी, ठीके ना, alma ata में, and it identified primary health care as the, और इसने पाया, की primary health care as the key to the attainment of the goal of health for all, इसने पाया कि जो primary health है, ये क्या है, होना चीए, गोल होना चीए, health for all, सबकी health, सबकी देश के हर सरकार की जिम्मेदारी होनी चीए, कि वो अपनी जनता का, क्या करे, health for all, याने कि ऐसा कुछ इस करे, कि एक primary health care सुविधा हर किसी के पास तक पहुँचे, ठीक है, क्योंकि health के ओपर खर्टी थोड़े से जादा ह हो जाते हैं, तो इसको देखते हुए, जब संधी होगी, सारी चीज़े होगी, तो इसको देखते हुए, अब क्या हुआ, इंडिया ने भी, भाई, यहाँ पर साइन वगरा सब कुछ हुए, अब इसको देखते हुए, क्या हुए, national health policy का, क्या होता है, जन्म होता है, ठीक ह नेशनल हेल्थ पॉलिसी, 1983 में, डेट याद रखेंगे, वनमाक्स के लिए, इंपॉर्टेट है, पहली बार, national health policy, कब आई थी, 1983 में, keeping in view, the national commitment, जो national commitment है, उसका, to attain the goal, health for all, ठीक है, गोल तफुल कंट्री का, सब का एक ही था, इनके लिए भी, गोल क्या हुआ, health for all, by 2000, यह प्राइमरी स्वास्त के मिल जाएं, जिससे ही आदनी अपना अराम से छोटी मोटी बिमारियों का इलाज करा सके, ठीक है, तो पहली policy का आई, 1983 में, the policy lays stress, policy ने खास जोड दिया, on the preventive, prevent मतलब रोग थाम, प्रोमोटीव, प्रोमोटीव मतलब प्रोचाह, प्रोशान देना, public health and rehabilitation, public health पर और rehabilitation aspect, यानि, rehabilitation of healthcare, public health का और rehabilitation, मतलब जो public health care थे थे तो, लेकिन अच्छी आवस्था में नहीं थे, तो उनका क्या करना था, rehabilitation पुनर वास जिसे कहा जाता है, ठीक है न, preventive, promotive, public health and rehabilitation aspects of healthcare, healthcare के जो प्रोगधान थे, उनमें, उन्होंने preventive, promotive, public health and public health को रखा और rehabilitation रखा किसका, healthcare system के, किलियर है, अब आते है, national health policy 1983 पर, ठीक है, क्या है, to attain the objective health for all by 2000 AD, the union ministry of health and welfare formulated national health policy 1983, तो अब कोई पूछ दे होता हो, aim क्या था, objective क्या था, 1983 का, health for all, कब तक, 2000 तक, ठीक है, खेल खतब, key element, अब उसके अलावा भी, कैसे achieve करेंगा, और क्या-क्या main बाते थी, है, creation of greater awareness of health problem, यहाँ पर हमें क्या करना है, health problem को, जो awareness है, जागरुकता बढ़ानी है, in the community के अंदर, and community समझते हो न, समाज के अंदर, and means to solve the problem by the community, और, हमें उसको क्या करना, community के द्वारा ही, उसको solve करने के साधन को ढूनना है, बाइ, community जब तो participate नहीं करेंगे, कि कैसे बीमारियां फैलती है, क्या हो रहा है, community participate नहीं करेंगे, जब कोई जैसे डेंगू गरा फैलता है, तो कहा जाता कि बाइ, पान मते खटा होने तो, यह सम मत करने दो, तो, creation of greater awareness, हमको community में awareness जगाना है, बिमारी को लेकर के, तब ही तो वो इसको रोक पाएगी, supply of safe drinking water, drinking water की safe supply होनी चाहिए, and basic sanitization, sanitization मतलब साफ सपह, गलियों की आजकल देखाऊगा, नगर पालगा के तरफ से साफ सपह चलती रहती है, नाले साफ होती रहती है, तो, basic sanitization using technologies that people can afford, उन टेकनलोजी का इस्तमाल करते हुए, जिसको people afford कर सकता है, ठीक है ना, reduction of, reduction मतलब कमी लाना, of existing imbalance in health service, जो health services में imbalances है, imbalance मतलब सबस्थते हो, एक तरह से करें, ऊपर नीचे कोई चीज़ होना, या कोई चीज़ बैलेंस ना होना, by concentrating more on the rural health infrastructure, imbalance है, शहर में तो अच्छा है, गाउं में उतना अच्छा नहीं है, तो एक तरफ अच्छा development, एक तरफ low development, health care का, ये भेदवा हो गया, imbalance हा गया, तो उनने focus किया कि नहीं भाई, हमें गाउं का भी जो रूलर का health infrastructure है, उसको भी अच्छा करना है, ये सब इसके वो है, की elements, establishing of dynamic health management, ठीक है न, जो health management है, या फिर डानमिक किसको दिक्कात आज़े, डानमिक मतलब, health management को पूरा एकदम, डानमिक मतलब एकदम से active, dynamic health management information system to support health planning and health program implementation, health management information system, अब information system होना बहुत जरूरी है, है न, माल लो, सब कुछ आज के टाब पर क्या, computerize है, जो जिस चहर में वो data डाल देता, यहां इतनों लोग बिमार होते हैं, यह पर यह बिमारी है, यह ऐसा चल रहा है, गवं में लोगों की मासित्ता यह है, इस बिमारी का ऐसा चल रहा है, यहां दबाया कम रहती है, सारी information जा रही है, उसी के हिसाब से तो हमारा health program बनेगा, अब इस सारी information data collect होगे, कहां बहुत चाहां, main center पे, वहां पे बैठे हुए हैं, अपने लोग, पड़े लिखे लोग बैठे हुए हैं, जो इसी field से हैं, फार्मसिस्ट होंगे, डॉक्टर होंगे, हर कोई होगा, वो देखे हैं अच्छा, यह सारी बिमारी हैं, यह सारी problems आ रही हैं, अवरी country में, उसी हिसाब से फिर policy बनाई जाती हैं, बासमझ मारी हैं, अब provision of legislative support to health protection and promotion, कानूनी support, है न, जिस तरह से हमारा क्या कहते हैं, पढ़ाई एक जर्मसिद अधिकार कर दी गए, तो एक यह health भी हमारा क्या है, एक जर्मसिद अधिकार होंगे, प्रामरी health जो है, वो सबका right बन गया है, to health protection and promotion, health का protection और promotion को क्या कर दिया गया, legislative support दे दिया गया, कानूनी रूप दे दिया गया, concerned action to combat widespread malnutrition, concerned action, एक concerned मतलब जिससे आप तालूप रखते हैं, एक action लिया गया, to combat, combat मतलब जिससे हम लड़ना चाहते हैं, widespread of malnutrition, malnutrition मतलब खाने पीने की, जो कमी है, उसमें nutrition नहीं है, देखा होगा, उसकूलों में midday meal चलता है, क्यों चलता है, क्यों गाउं का आदनी गरीब है, अपने बच्चे को वो चीज नहीं खिला पर हो, रोटी आलू, रोटी आलू खिला रहा है, है ना, और midday meal में क्या alternative method of healthcare delivery, ठीक है, एक विकल्प, alternative होता है ना, विकल्प, research करना हम एक alternative method के लिए, एक विकल्प के धुनना है हमको, किसका healthcare delivery, कि हम कैसे health के delivery मतलब, healthcare services है, हर किसी के पास तक पहुंचा पाएं, and low cost health, और उसके cost भी क्या हो, कम हो, ऐसी technology मना पाएं हम लोग, greater coordination of different system of medicine, जो different system of medicines ह उनका अपस में, तालमेल और coordination होना चाहिए, तो इन बातों को ध्यान रखते हुए, कि ये सब बाते अगर हम करेंगे, तो उन्होंने सोचा, कि हम अपना, जो, अपना main goal है, health for all, इसको हमनों achieve कर लेंगे, बाते रखी गई सब कुछ सा लेकिन बहुत सा लिए की खामिया थी ठीक है, उतने अच्छे तरीके से हम implement नहीं कर पाए, चीज़ें इसके अंदर अच्छी थी, ठीक है, तो उसी को मद्य नजर देखते हुए, काफी चीज़ें हुई भी, ऐसा नहीं कि चीज़ें नहीं हुई, फिर उसमें कुछ खामिया बगर रहा थी, तो उसको देखते दो में, क्या हुआ, नैशनल हेल्थ पॉलिसी अगली आई, तिरानवे के 83 के बाद 2002 में इसके मेन अब्जक्टी देखनें क्या था, अचीविंग एन असेप्टेवल स्टैंडर्ड ऑफ गुड हेल्थ, ऑफ इंडियन पॉपॉलिशन, हमको अचीव करना है, इसने मिशन है, इतनी हेल्थ होनी चाहिए, ठीक, मतलब खास करएं जो गरी लोग Гरी बात हो रहे हैं पर डि सेंट्रलाइजंग पब्लील सिस्टम, पब्लील सिस्टम को डि संक्रल्याइज कर दिया, मतलब ऐसानी करदी के जङग़ जगकॉब अप्टेदा को पॉइंग मौझूद थे institution मतलब जो संस्था है मौझूद थी उनका कहा क्या infrastructure को अपडेट किया गया अपडेट मतलब जो चीज अल्रड़ी होती है उसमें modify करके चीज़ों को और अच्छा बना देना insuring solicit करना more equitable access equitable मतलब बराबरी to health services यह insure किया जाए कि कोई भी इंसान हो बुड़ा बच्चा गरीब मर्द औरत अमीर कोई भी हो equitable access सबको जो health care service है वो बराबरी से मिले यह नहीं कि भेदवा होगे इसको मिलेगा इसको नहीं मिलेगा across the social and geographical expense of India पूरी जो social और जाए कोई हमारे समाज में तो बैदवा हुई है ठीक है तो उसको देखते हुए equitable access to health service जो चीज़े मैं लाइन करते हूं यह मेन आ जाता है acceptable standard ठीक है decentralizing public health system अगर तुम यह भी line लिखते आते हो जो मैं bracket में बंद कर रहा हूं चलेगा enhancing मतलब बढ़ाना the contribution of private sector in providing health service for people who can afford to pay हमको यह भी देखना था कि भाई हम गाव में तो कर रहे हैं भाई गाव में एक सरकारी वाला हिसाब रहता है वो चाहते हैं कि हम लोग private sector में भी अच्छा हो जो लोग afford कर सकते हैं पे कर सकते हैं अच्छा खासा वो private स्विधाय तो मिल जाएं ऐसो दिन है कि उससे कोई बहारी कंट्री में जाना पड़ रहा है एक सहर से दूसरे सहर में जाना पड़ रहा हर सहर में at least private स्विधाय तो ऐसी हो कि जो लोग पैसा खर्च कर सकते हैं अपने सहर में इलाज करा ले करें दूर ना जाना पड़ जाएं गिविंग प्राइमेसी प्रधानता देनी है फॉर प्रिवेंशन और फॉस्ट लाइन क्यूरेटिव इनिशेटिव हमें रोक्ताम करनी है और फॉ इंक्रीजिग एक्सेश टूश। सीश्टेम्स आफ ट्रैडिशनल मेडिशन के लूग अगर जाना चाहते हैं तो आपना इलाज करा है तो यह सारे क्या थे इसके ओब्जेक्टिव थे बास समझ वारी है तो कहीं ना कहीं कुछ नहीं है नेश्ञाइट प्लसी का मतलब क्या है पूरी कंट्री की इनको पूरी कंट्री की हेल्थ को अच्छा करना अब कुछ इनों टार्गेट रखें एराडिकेशन मतलब मिटा देना है पोलियों को और यौस को बाइज 2005 की और गोल रखा कि यहां तक हमको पूरा पूरा पूलियों मिला देखा होगा 2005 तक तुम लोग अब साइध बाइस साल याने कि तुम लोग छोटे होगे तुमको आइडिया नहीं होगा अपने पाप से पूछना पूलियो प्रोग्राम चले था बड़े जवर्दस तरीके से हर तीन महने में चार महने में पूलियों प्लाई जा रही है पूलियों को बिल्कुल जड़ से हम इसको भी खतम करना 2015 तक यह टार्गेट लेके चले गोल लेके चले अजीव जीरो लेवल ग्रोट ऑफ एच्चाइवी एड्स बाइड दोजार साथ तक हम चाते थे बिल्कुल भी एच्चाइवी के केस ना हो रिडक्शन ऑफ मॉर्टैलिटी मिर्ति उदर मॉर्टैलिट अंधापन भी बढ़ रहा था इसको 0.5% तक कम करना चाहते थे रिडक्शन ऑफ इंफेंट मॉर्टैलिटी रेट बाइट इससे पिछले पड़ चुके हैं वह ज्यादा थी और मज़र मॉर्टैलिट रेट बाइंडट पर लैक यह कितना था मज़र मॉर्टैलिट करी 176 के पास पास था तो इसको करके लिए इतना इतना बाइट 2010 तक इंक्रीज यूट्राइजेशन ऑफ पब्लीच फैसलिटी पब्लीच जादा ज्यादा जो है उसको यूटलाइज करें फ्रॉम करेंट आज की देरिक में कहा है 20% से भी कम लोग पब्लीच फैसलिटी का इस्तमाल करते हैं जो पब्लीच फैसलिटी होती है हम चाहते हैं कि 2010 तक मोर दें वह एरो जड़ चला गया है ना जितने लोग है 75% से जादा लोग इस हेल्थ फैसिटी का करें इस्तमाल करें यह टार्गेट था 2010 तक है ना इसलिए आज कल देखते होगे अब सरकारिया सब्सक्राव में भीड़ बहुत लंग लगी है धीरे धीरे सुधार आ रहा है और आ जाएगा नो डाउट उस लेबल का सुधार नही से फैल गई तो खटाक से उसका क्या क्या चड़ाया और फैला दिया मतलब ऑनलाइन भेज दिया कि यह बिमारी यहां फैली है टीका तो सर्विलियंस नादर रखनी है नेशनल हेल्थ अकाउंट्स एंड हैल्थ स्टेटिस्टिक भाए 2007 हैल्थ स्टेटिस्टिक मतलब वही अपना डाटा करेंगे कोन कितना बिमार था कितने बच्चे मदरे क्या हूं सारा डाटा में पास होना चाहिए इंटीक्रेट existsिसट्म कर पाते देख पाते हैं हमारा प्रोग्राम किस हुआ ह्साथ्धं सक्सेस्पुल रहा increase health expenditure by government हम ये भी चाहते हैं कि government इसका जो वो है objective है goal है कि government अपना खर्चा बढ़ाए है ना gross domestic जो है उसका जो पूरा product है उसमें से existing जो है 0.9% तो 2% अग लेके जाए by 2010 यानि थोड़ा सा पैसा और बढ़ाए infrastructure में खर्च करने के लिए इसमें healthcare services के लिए increase share of central grants to constitute at least 25% of the total health spending by 2010 ठीक है तो जो ये था increase share of central grants जो central grants मतलब जो पैसा दिया जा रहा है at least 25% of the total health spending कम से कम कितना है 25% of the total health spending by 2010 25% तक इसको बढ़वाना था तो ये सारी चिक्या थे इसके goal थे कि किस तरीके से goal है NHB के इसमें अगर सारे याद ना रहें तो 1,2,3,4 जो तुम्हें आसान आसान है 1,2,3,4,5,6 ऐसे 6 साथ याद कर लोगे जो tough लग रहे है कि या समझ में नहीं आ रही है दिक्कत लग रही तो उनको छोड़ दोगे कि लिए रहे बात है बात समझ में आगी अब अपने लिए जो सबसाद है इंपोर्टेंट है वो है National Health Policy 2017 This is the important question आएगा तो यहां से आएगा बहुत ज़्यादा संभाव ना है पुराने वालों के डेट आएगी ठीक है तो अब देखो 2017 अब 1983-2002 दोना अपनेट हिसाफ से काम किया लेकि कुछ खामिया रहे गई तो उसको और अच्छा करने के लिए नई Policy लाई गई 2017 में एम क्या था The primary aim of the National Health Policy 2017 is to inform करना है, clarify, strengthen मजबूत करना है, prioritize the role of क्या के चाहिए करना है, inform करना है, clarify करना है मजबूत करना है, prioritize करना है तो role of government government का role in shaping health system in all its dimension कि जो government है, वो क्या कर रही है role of government government के role जो shape कर रहा है health system in all its dimension यानि कि government की सबसे ज़्यादा भूमिका है किसके लिए, health system में ठीक है, इन सभी dimension में अगर उसको सुधार करना है किन-किन चीजों में health system को सुधार में लेके आएगी, उसके हर एक dimension में क्या करेगी, सुधार करेगी कि लिए रहे बात हैं ये, तो primary aim of the national health policy क्या हो गया, is to inform clarify strength and pattern role of government, government के role में ये चार बाते हैं, ठीक है न, तो government के role एक तरह से कहीं नगए आने वाला है किसमें, primary health system में या health care services में, objective क्या है इसका improve, अच्छा हाँ, यहाँ पर देखना थोड़ा सा क्या है कि जो ये लिखा हुआ है, ये direct जो policies हैं, जो exact policy थी, वहीं से सारी sentence उठे हुए हैं, तो थोड़े से इसके word है, थोड़े से tough हैं, ठीक है न, तो मैंना उनकी प्रिवेंटिव, प्रोमोटिव, वही वाली बात आगी, क्यूरेटिव, पैलिएटिव, यहने की अराम देने वाला हैं, रिहेबिलेटिव सेर्विसेज, प्रोवाइड़ेट थू थूद पॉब्लिक हेल्थ सेक्टर, विद फोकस ऑन क्वालिटी, तो बात वहीं आगी, हम पैलिएटिव और अराम देने वाला, एंड रिहेबिलेटिव सेर्विसेज, ऐसी सर्विसेज, जो पुर्णरवास उनको वापस ठीक किया जाएगा, प्रोवाइड़ेट थूद थूद पॉब्लिक हेल्थ सेक्टर, विद फोकस ऑन क्वालिटी, और फोकस कहां रहेगा, इ प्रोफेशनलिज्म, इंटिग्रेटी और एथिक्स, किलियर है, इसमें क्या कहने वाला है, दा है पॉलिसी कमिट, कमिट मतलब मजूर है, बाध्ध है, इटसल्फ, खुद में ही अपनी पॉलिसी है, बाध्ध है, टू हाइस्ट प्रोफेशनल इस्टेंडर्स, ठीक है न, क यह जो प्रोफेशनलिज्म है, याला कि प्रोफेशनल होगा, वो अपना स्टेंडर्स में सबसे हाइस्ट रहेगा, एक दम सबसे बेस्ट अतलब जो होगा, अपना आउटपुट देगा, इंटिग्रीटी और एथिक्स टू भी मेंटें, जो इंटिग्रीटी है, ठीक है, उसकी जो अखंडता है, और जो उसके एथिक्स है, है ना, एथिक्स मतलब काम करने तरीके में कुछ एथिक्स होते हैं, वो मेंटें होने चाहिए, इन दा एंटायर सिस्टम ऑफ है पूरे के पूरे हैल्थ सिस्टम में, ठीक है, हेल्थ केर डिलेवरी, तो क्या है, हम यहां एथिक्स होंगे, कोई चीज, एथिक्स का मतलब क्या हो गया, कि कोई भी चीज, विदिन, क्या रहेगी, अपने, एक तरह से क्या होते हैं, कि जो सबसे बैस्ट होता है, उसके दाइरे में रहेगा, एथिक्स का मतलब होता है, कि हमारा जो काम करने का तरीका है, वो बिल्कुल law and order के हिसाब से होना चाहिए, इसका हम लोग क्या कहते हैं, एथिक्ल कहते हैं, ठीक है, ना इक्विटी, एक्विटी मतलब reducing, iniquity would mean affirmative action to reach the poorest, है ना, iniquity मतलब क्या है, एफ़ सकारात्मक action होने चीए, कि poorest जो सबसे गरीब है, उसके पास तक हमारी सारी सुकसुदाएं पहुंच जाएं बिना किसी भेदभाव के, ठीक है, इट वुड मीन, तो इसका मतलब क्या होगा, एक्विटी का, इट वुड मीन, minimizing disparity, हमें असमानता को minimize करना है, भेदभाव नहीं करना है, और account of, अच्छा असमानता क्या होती है, gender के अधार पे, male female, गरीबी के अधार पे, पे, caste के अधार पे, disability के अधार पे, other form of social exclusion, जो social भाहिशकार मतलब जाती बात कह सकते हैं, and geographical barrier, geographical barrier मतलब एक उस तरफ का south का है, को नौर्थ का है, इसकी अधार पे हमें ये सब कुछ नहीं करना, हमें equity, अगर कोई आया है, primary health care center में, तो वो Indian government का है, चाहो country में कहीं का भी हो, कोई भी हो, एकदम उसको क्या मिलेगा, सारी सुकसुधा है, facility मिलेंगी, affordability, afford, क्या वो afford कर सकता है, as cost of care increase, जैसे-जैसे cost of care increase करेगी, affordability as a distinct form of equity require emphasize, ठीक है, affordability जो है, कि अलग टाइप की equity आ जाएगी, और इस पर भी जोर देना जरूरी है, क्यों, affordability, क्योंकि afford हर कोई नहीं कर सकता है, जैसे-जैसे cost increase करेगी, जैसे हम बात करें, ठीक है, कई सारी सरकारी ऐसे हैं जहां पर थोड़ावाद कुछ खर्चा हुई जाता है, catastrophic, भयंकर household health care expenditure, household का household health care जो घर में अगर बीमारियां चल रही हैं, तो भयंकर जो होते हैं, खर्चे होते हैं, defined as health expenditure exceeding, अगर catastrophic household health care expenditure हो रहा है, इसका मतलब उस इंसान का 10% of its total monthly consumption expenditure, है ना 10% तक का जो उसका एक तैसे कह सकते हैं इंकम है, उसका पूरा खर्च होँआ चला रहा है, और 40% of its monthly non-food consumption expenditure are unacceptable, ठीक है, जो उसका 10% of its total monthly consumption जो उसका पूरा महीने का जो खर्चा लग जाता है, अगर उसका 10% बढ़ जा, उसके इसाद मालोब पूरे महीने में आपका total खर्चा होता है 10,000 रुपे, तो 10,000 में से अगर 10% से उपर आपका खर्चा आ रहा है, दवाईयों पर, तो ये unacceptable है, या फिर आपका जो खाने पीने का खर्चा है, वो मालोब खर्चा आया आपका 1000 रुपे का पूरे महीने का, उसका 40% याने की 400 रुपे और दवाईयों का खर्चा 500 रुपे हो रहा है, तो ये unacceptable है, ऐसा नहीं होना चाहिए, इसको ध्यान रखा जाएगा, affordability, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना, बास समझना आ रही है, युनिवर्सलिटी, युनिवर्सलिटी मतलब पूरी सब जगे सेम सेम, prevention of exclusion on social, prevent करना है, exclusion बहिशकार on social, economic और on ground of current health status, जो current health status है, उसमें हमें रोक्थाम करने कि social base पर कोई बहिशकार हो रहा है, economic पैसों के दम पर कोई चीज़ बहिशकार हो रही है, या on ground of current health status, किसी की health status खराब है उससे हम भेदभाव कर रहे हैं वाई तुम को हम नहीं देखेंगे यह कर रहे हैं यह सब चीजें नहीं होनी चाहिए युनिवर्सल्टी लेके आने हैं हमको इन इस बैकड्रॉप बैकड्रोप मतलब प्रश्ट भूमी इस प्रश्ट भूमी पर अब जब को यहाँ पर सब्दों का खेल है सारा यही लेंग्वेज लिखी हुई है बकायदा तुमारे पॉलिसी में इस तरीके से इन इस बैकड्रॉप इस प्रश्ट भूमी में इस प्रश्ट भूमी पर यह सारी चीजें लिखी गई है कि युनिवर्सालिटी रहेगी भेदबा बिल्कुल नहीं होना चाहिए पेशेंट सेंटर क्वाल्टी ओफ केर यह सब को पता है हमारा सारा फोकस क्या है पेशेंट को सेंटर बीच में रख करके काम करना है तो क्या कहा रहे है यहाँ पर विद डिगनीटी यह प्रवाइड करवाई जाएगी डिगनीटी और कॉन्फिडेंशियलिटी के साथ ठीक है ना पेशेंट को ध्यान में रखते हुए जेर इस नीट तो इवाल्व एंड डिसेमिनेट मतला फैलाना इवाल्व करना है बढ़ाना है फैलाना है इस्टैंडर और एक सिस्टम बनाना है जो सुनिश्चित करेगा क्वालिटी ऑफ हेल्थ केर इस ना हो मतलब कि ऐसा नहीं है कि क्वालिटी गिरा दी जाए क्वालिटी से कॉंप्रमाइज नहीं चलेगा अकाउंटिबिलिटी कहीं नहीं है ना अकाउंटिबिलिटी फानेंचियल एन पर्फोर्मेंस अकाउंटिबिलिटी फानेंचियल एन पर्फोर्मेंस अकाउंटिबिलिटी ट्रांसपेरेंसी इन डिसिजन मेंगिंग एन अल्मिनेशन ऑफ क्रॉप्शन इन हेल्थ केर and performance accountability transparency in decision making elimination of corruption यह चीज में है क्या है elimination in corruption in health care system both in public and private दोनों में क्या है हमारे पास health जो corruption है वो नहीं होना चाहिए ठीक है बात समझवारी है आगे आते हैं inclusive partnership हमें क्या है partnership को include करना है ठीक है पार्टनर्शिप किसकी रहेगी याने कि सब लोगों का इसमें मिला जूला हाथ रहेगा तो ज्यादा अच्छा रहेगा अब मल्टी स्केट होल्डर मल्टी स्टेक होल्डर मतलब जो जो लोग इसमें involved हैं उनको इसमें क्या करेंगी शाथ देंगी इस अप्रोच वूड इंक्लूड पार्टनर्शिप से क्या हो गावगा तो कही ना कहीं यह हमारा लेवल एझकर सिस्टम और उपर उठेगा ठीक है यह फिर कहा हुँ यहां पे फोड़ा सा लैंग्वेज का खेल है लेंगवेज ऐसी लिखी हुई है pluralism pluralism मतलब बहुत सारी चीजे है ना plural singular का plural बहुत सारा तो इससे क्या मतलब है यहाँ पर patient who choose and when appropriate patient जब चाहे चूज कर ले और जब उसको appropriate लगे would have access to ios care provider वो ios care provider के पास भी जा सकता है this system would also have ios पता ना भी क्या था आयरवेदा योगा युनानी सिद्धा होमवेथी this system would also have government support in system को भी government support है in research and supervision to develop and enrich their contribution to meeting the national health goal and objective through their integration practice तो कह रहा है इन system को government support है जिससे कि वो क्या करें जो अपना contribution day to meet जिससे कि जो national health goal है वो achieve हो सके and objective through the integration practice integrative होना मिली जूली प्रैक्टिस सब आपस मिल करके काम करेंगे तो national health goal है जो वो easily achieve हो प्लूरेलिजम्स जैना केवल अब अलोपेथी नहीं सबको साथ में ले लिया गया है बात समझ में आ रही है आगे आते हैं decentralization decentralization का मतलब होता है चीजों को एक होता है centralization की एक आधिकार अब decentralization कर दिया है सब लोग अपना decision ले सकते हैं decentralization of decision making to level as a consistent with practical consideration and institutional capacity है ना तो यहाँ पर सीरी सी बात क्या हो गया है decentralization कर दिया गया decision making में कि पल एक decision नहीं लेगा अलग-अलग जो हमने खोल दिया है वो सब अपने अपना खुद का decision ले करके काम करेंगी community participation in health planning process to be promoted side by side community participation का भी तो साथ होना चाहिए कि वो लोगों को क्या करें जागरूप कर रहा है इन health planning process जो health planning process है उसमें community का भी participation होना चाहिए इस चीज़ को promote करना है side by side आसा नहीं कि बस government की जिम्मेदारी है भाई हम लोगों की भी जिम्मेदारी है community में रह रहे हैं हम लोग हम सब लोगों को मिलकर काम करना है बात समझ मारी है आगे आते है dynamics and adaptiveness dynamics मतलब बदलाव और adaptiveness और उसके साथ उसमें ढलना दोनों चीज़ ज़रूरी है कोई चीज गलत है या कोई चीज सही नहीं है तो उसमें dynamics मतलब changes आना ज़रूरी है और फिर उसके साथ हमको ढलना है constantly improving यानि की बात होगे improving की डानी मतलब improve organization of healthcare based on new knowledge and evidence with learning from communities है ना लगात साथ इंप्रूव करता हुआ organization of healthcare जो की बेस होगा नई knowledge पर and evidence with learning from community और उन साच्छों पर जो की learning हुए है कहां से community से and from national and international knowledge knowledge partners is designed तो हमें ऐसा नहीं करना कि जो धर्रा बना दिया हो ही है हमें लगातार उसको improve करना जहां से knowledge मिल दी उसको इखटा करकर डालना है जो नई चीज़ कर सकते हो वह हम करेंगे यहापर अब यह तो होगे इसके क्या principles goals क्या क्या है इसके आप goals मेंने बहुत सारे लिखे हु हो जाए एक normal इंसान अपनी जिंद्गी सत्ता साल तक जिंदा रहे 2025 तक इस्टेबलिस रेगुलर ट्रैकिंग ओफ डिसेबलिटी इस्टेबलिटी करेगा क्या रेगुलर ट्रैकिंग ओफ डिसेबलिटी एड़ेस्टेट लाइफ यह की लिए इंडेक्स एस मेजर ऑफ बड बढ़ाना है 2.1 तक at national and subnational level by 2005 national fertility rate को बढ़ाना है reduce under 5 mortality rate अब समझ मा रहा होगा under 5 पिछले लेक्शेर हम पढ़ चुके under 5 क्या होता है by 2025 mmr mother mortality rate को हमें क्या करना है सौ तक लेके आना है 2020 तक reduce infant mortality rate to 28 by 2019 तक हमको इसको लेके आना है reduce neonatal mortality rate अब नियो नेटल infant mortality सब हमने पिछले लेक्शेर में डिसकस किया है ठीक है ना and still birth rate to single digit by 2025 single digit मतलब 246 बस इतना ही achieve and maintain elimination status of lepracy को बिल्कुल खतम कर देना है काला आजार और इसको भी 2017 क्या कर देना है खतम कर देना है to achieve and maintain cure rate more than 85% हम चाहता है जो curative rate है वो 25% से जादा हो in new sputum positive patient जो sputum positive patient है टीवी के उनमें जो cure rate है वो 50% से जादा हो जाए and reduce incidence of new cases और टीवी के नए case गिर जाए to reach elimination status by 2025 ता कि हम 2025 तक TB के सारा case जड़ से खतम कर दे है to reduce the prevalence of blindness to 0.25 blindness को हम 0.25 तक लेके आना चाहते है पर 1000 मेरे ठीक है ना to reduce premature mortality from cardiovascular disease हम चाहते हैं premature mortality ना हो कोई मना मरे cardiovascular disease से cancer से diabetes से और chronic respiratory disease से by 25% 25% तक इसमें हम गिरावट लाना चाहते हैं increase utilization of public health facility by 50% हम चाहते हैं कि लोग public health facility को क्या करें use करें और यह use करना कितना पर जाए 50% से भी ज्यादा हो जाए anti-natal care है ना pregnancy के पहले delivery से पहले care coverage to be sustained above 90% हम चाहते हैं कि 90% से उपर चला जाए and skilled attendance at the birth above 90% by 2025 और गाहों धियाद में ना वहाँ पर हर जगे hospital नहीं होते तो skilled attendance जो skilled लोग है आशाव गारा रहते हैं वहाँ पर मौझूद रहें पहुंच सकें वो लोग at national and sub national level by 2025 80% of non-hypertensive and diabetic individual at household level maintain control disease status ठीक है न हम चाहते हैं 80% तक के लोग जो hypertension और डाविटीक हैं वो control disease status तक पहुंच जाए 2025 तक maintain कर लें इसको relative reduction in prevalence of current tobacco use हम चाहते हैं जो तमागों का इस्तमाल हो रहा है उसमें क्या है reduction हो कितना 15% by 2020 and 30% by 225 40% reduction in prevalence of stunting of under five children by 2025 ठीक है न इस्टेंटिंग मतलब जो गंठापन रहा था नाटापन रहा था ग्रोथ नहीं हो पाती है उस्टेंट कहते हैं 40% हम हम चाहते हैं इसमें ग्रावट आ जाए safe water and sanitation to all by 2020 हम चाहते हैं 2020 तक safe water and sanitation सबको मिले सवच भारत मिशन चल रहा है उसके लिए reduction of occupational injury जो इंसान कुछ काम करता है उसकाम के दौरान कुछ injuries हो जाती है हम चाहते हैं वह आधी हो जाए current level इसको क्या है 334 per lakh agricultural worker ठीक है न तो यहां पर क्या है कि 334 per lakh आज की डेट में जो है वो 334 per lakh है agricultural worker के लिए और हम चाहते हैं कि यह क्या हो जाए इसका आधा हो जाए तो बात समझवारी है तो यहां पर क्या है कि हम चाह रहे हैं कि यह सारे goal हम लोग क्या करें हम लोग क्या करें इसको अचीव कर लें तो हम लोग क्या चाहते हैं जो occupational injury हो वो क्या हो जाए आधी हो जाए कब तक 334 जो आज की लेवलों 334 per lakh है वो आधी हो जाए ठीक है न कब तक 2020 तक तो यह सारे mission और goal से हमारे national health policy के तो अब हमको क्या पढ़ना है माइड नर्चर एप का क्या mission और goal है ठीक है और उससे आपको क्या क्या benefit होने वाले है तो देख लेते हैं माइड नर्चर एप का भी mission और goal क्या क्या है आपँ देखते हैं तो आओ जानते हैं अपने Mind Nurture एप के बारे में तो येस हमारे चैनल का जो नाम है Mind Nurture उसी के नाम से अब एप आ चुका है जो की Google के Play Store पे मौझूद है ठीक है Lecture के link में भी उसका description दे रखा है और चाहो तो direct कहां Play Store पे जा करके उसको download कर सकते हो ठीक है अब देखो यूटूब पर lectures and notes यूटूब पर भी available है free of cost है ना जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये तो मैंने बच्चे से promise किया था कि lecture और notes जैसे डाल रहा हूँ मैं YouTube पर ठीक वैसे डालता रहूँगा कोई change नहीं आएगा जितने lecture मेरे एप में होंगे जितने notes मेरे एप में होंगे उतने lecture और notes आपको YouTube पर मिलेगा बट क्या चीज आपको YouTube पर नहीं मिलेगी वह चीज है one marks question की practice जो one marks important question होंगे ठीक है ना one marks question में basically तुम्हारे पास क्या आते mcq और fill in the blanks ठीक है यह तुम्हारे अब नय जो pattern है उसमें नय exam pattern है ठीक है न उसमें mcq और fill in the blanks आ रहे हैं दोनों मिला करके 10 number के यह आते हैं 10 number के यह आते हैं ठीक है plus two marks question याने कि आप इतना सारा पढ़ेंगे यहां वो कुछ important question दूँगा मैं two marks, three marks, five marks कि आगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो pass तो guarantee हो जाएंगे ठीक है और जब detail knowledge चाहिए होगी ठीक है तो उसके रहे पूरा lecture पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग मैं तो पढ़ाई रहा हूँ ठीक है और जिस बच क्या होगा live class होंगी doubts के लिए मैं आया करूँ हो live class जो कि अभी start already हो चुकी है बच्चे doubts पूछ रही है और class चल रही है सबसे बच्चों बड़ी चीज़ जो होने वाली है MCQ test की practice यह तो चलो एक बार को ठीक है MCQ questions MCQ questions की इतनी सारी practice होने वाली है हर lecture से 15-20 questions भी पूरे chapter से मिला करके 100-100 questions हो जाए करेंगे जो कि तुम्हारे deform और सबसे important exit exam की उपर बेश्ट होने वाले है MCQ questions अब जेखो समझे क्या है यह MCQ questions का test हम लोग कहा नहीं ले सकते यूटूब पर नहीं ले सकते अब यूटूब पर क्या होगा मैं बताता हूँ ऐसे मैं चल रहा हूँ question लिखा होगा 4 option लिखे होगा मैं बोलूगा बच्चों यह question है यह 4 option इसका answer ही है मज़ा नहीं आएगा ऐसे ठीक है ना मज़ा कैसे आएगा question सामने होगा तुम पढ़ोगा तुम answer click करोगे पढ़ करके सोच करके वो मज़ा आएगा उससे practice होती असली ठीक है ना तो यह सबसे बड़ा part आपको मिलने वाला है फिलिंदा विल्याक से बारे में बात करी चुका हूँ routine test for deform and exit exam only 40% marks चाहिए सबको पता है 100 मेंसे सबको कितने चाहिए 40 number में pass हो जाओगे ठीक है ना तो routine test routine test का क्या मतलब है माल लो chapter 1 किसी subject का खतम हुआ उसका test हो जाएगा फिर chapter 2 खतम हुआ उसका test हो जाएगा फिर combined test होगा एक किसका chapter number 1 plus chapter number 2 का फिर chapter 3 मालो खतम हो गया फिर उसके बाद एक combined test होगा 1 plus 2 plus 3 इस तरह से चलता रहागा चलता रहागा एक time वो आएगा 1 plus 2 plus 3 मालो 13 chapter है तो combined test हो रहे है यह जो test अगर बच्चा कोई मन से देता है बहुत अच्छे मन से तो more than 95% उसका कहीं नहीं गया है और अगर बे मन से भी दे exam को target करके होगी ठीक है ना जो subject तुवारे exit exam में आएंगे उसको target करके पढ़ाई होगी यानि कि जब theory पढ़ोगे या लिकोशन अच्छे से कर ले जाओगो तो MCQ तो बहुत अराम से कर ले जाओगे और MCQ जब बहुत अराम से क्लियर कर ले जाओगे बास सोजबारी है और fees बिलकुल minimal है 1100 रुपए पूरे साल के लिए सभी subjects की फर्स्ट यर पूरा साल सभी subject 1100 रुपए सेकंड यर पूरा साल सभी subject फिर से 1100 रुपए यानि कि एक साल की fees आपको 1100 रुपए पढ़ रही है इस fees को अगर आप अपनी college fees से compare करोगे तो ना कि बराबर है महिने का त इससे सस्ता cheap और best चीज आपको नहीं मिलने वाली है उसके बाद भी अगर कोई query है कोई चीज समझ में नहीं आ रही है एप को ले करके ठीक है या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है notes का link जो description में दिया रहता है lecture के YouTube के सभी lecture मेरा कोई lecture ऐसा YouTube पे नहीं है जिसमें मैंने notes नह करना नहीं आता है मुझे call कर ले या किसी अपने दोस्तों से पूछ ले ठीक है उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बे जिजग बिना हिचके चाहे मुझे call करें डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर रहे सर कैसे क्या है ठीक है मैं तुम लोगों को वह चीज बता है ना तो रिवीजन जरूर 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 करना में हमेशा कहता हो रिवीजन ही है सिलेक्शन रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीब पालोगे हर एक चीज आपको अचीब हो जाएगी ठीक है ना तो क्या करते रहो रिवाइस करते रहो और पढ़ते रहो All the best